नमस्कार, मैं हूं संजीव कुमार और आप देख रहे हैं बिफोर प्रिंट डॉट इन। दो दिवसीय जनता दल यू का जो है राष्ट्रीय परिषद की जो बैठक चल रही है, इसमें बहुत सारे मामले निकल के आ रहे हैं। वहीं अगर दूसरी तरफ देखें तो बीजेपी जो है लगातार जो है जदयू को झटका पे झटका दे रही है। पहला झटका जो है अरुणाचल प्रदेश का मामला जो है आप जान आप, आप जानते ही होंगे कि सात में से छः विधायक को तोड़ लिया और आप, वो बीजेपी मिला दिए। वो था क्रिसमस गिफ्ट। आज दूसरा दिन जो है जदयू का समीक्षा जो राष्ट्रीय परिषद की बैठक चल रही है, वहीं दूसरी तरफ मामला आ रहा है कि चिराग पासवान के जो सांसद है उनमें से किसी एक को मंत्री बनाया जाएगा। इसके बारे में ये अभी अभी जो खबर आ रही है। तो पहले हम जानते हैं NCP के जो है प्रदेश अध्यक्ष चंद्रशेखर सिंह जी, पहले तो बिफोर प्रिंट में आपका स्वागत है जी। आप जिस तरह से समीक्षा बैठक कर रहे हैं जदयू, और मामला जो आ रहा है कि पहले वो किसान बिल के समर्थन में थे, अब वो किसान बिल का जो है विरोध करने के पक्ष में है, जो प्लान बन रहा है। और दूसरा कि जो है जो झटका पे झटका बीजेपी देते जा रही है, इसके बारे में आपका क्या कहना है?
देखिए, नीतीश जी को तो बीजेपी ख़त्म कर देगा, ये गलत जगह पर हैं। यो वो हम उनको यही कहेंगे कि यूपीए में आए और यूपीए के नेता राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के नेता शरद पवार हैं, इनसे बड़ा नेता कोई नहीं है, किसान का हो या देश का हो, इनके साथ आए। सारे देश के जितने भी लोग हैं सेकुलर, वो पवार साहब के झंडा के तले आ रहे हैं। यहाँ तक कि ममता बनर्जी भी बात की है शरद पवार साहब से। और हम कहेंगे कि नीतीश जी को इतना बेइज्जती छोड़कर यूपीए में आए। भाजपा कोई पार्टी नहीं है, ये तो भारत जलाओ पार्टी है, ये तो केवल हिंदू मुस्लिम और मंदिर मस्जिद वाला पार्टी है। कहाँ फंस गई? समाजवादी आदमी ठहरे, सेकुलर आदमी ठहरे, सोशलिस्ट आदमी ठहरे, ये भाजपा के चंगुल में जो चले गए हैं, इससे इनको कभी पनपने नहीं देगा, इनको मिटा के दम लेगा। इसलिए हम इनको कहेंगे कि हमारे यूपीए के में आए और शरद पवार साहब का झंडा को ऊंचा करें। और क्योंकि अगले 2024 के चुनाव में शरद पवार साहब प्राइम मिनिस्टर होने जा रहे हैं, अगर आज के डेट में नरेंद्र मोदी को कोई हराने वाला है तो वो है शरद पवार। शरद पवार से बढ़ के कोई नेता नहीं है आज के डेट में देश में। इसलिए मैं कहूँगा नीतीश जी से, मुख्यमंत्री जी से कि वो आए, भाजपा का साथ छोड़ें। ये यहाँ पर है जितने सेकुलर लोग हैं सभी लोग एक साथ आ रहे हैं। पवार साहब के नेतृत्व में सरकार बनेगी 2024 में और शरद पवार प्रधानमंत्री बनेंगे।
जिस तरह से आप आप जान रहे हैं कि जो है जदयू जो है जदयू को हराने के लिए जो है चिराग पासवान की जो पार्टी है एलजेपी है, उन्होंने बहुत ही बड़ी भूमिका निभाई। इसके वजह से जो सीट कमी आई और इसके बाद जो है जदयू बीजेपी जो है आ, मतलब चिराग पासवान को छोड़ने का नाम नहीं ले रहे हैं। उनका कहना है कि अब मंत्रिमंडल में उसे शामिल किया जाएगा। दूसरी तरफ यहाँ देख रहे हैं कि समीक्षा बैठक हो रही है, वही दूसरी तरफ से मामला आज आ रहा है कि चिराग पासवान को मंत्रिमंडल में जगह दिया जाएगा, मंत्री पद दिया जाएगा। इसके बारे में क्या कहें?
देखिए, चिराग पासवान जी अभी उनको अनुभव उतना नहीं है। रामविलास जी अपने आप में बहुत बड़ी हस्ती थे, लेकिन अब चिराग पासवान भी चाहेंगे कि हम रामविलास पासवान जी के तरह पार्टी को चलाएं तो बड़ा मुश्किल का काम है। रामविलास जी बहुत महान नेता थे और इनको तो भाजपा का खिलौना बना के रख दिया। भाजपा के जैसे जैसे नचा रहा है वैसे चिराग पासवान नाच रहे हैं। पासवान जी रहते, रामविलास पासवान जी, तो ये बात नहीं होती। वो दबंग नेता थे और जानते थे कि राज कैसे चलता है, पार्टी कैसे चलती है। चिराग पासवान जी अभी अनुभव नहीं है, धीरे धीरे हो जाएगा, लेकिन अब इनको अभी कह तो रहा है कि मंत्रिमंडल ने काहे नहीं रीना पासवान को एमपी बना दिए। रीना पासवान को देना चाहिए था रामविलास जी का जगह को भरने के लिए, तो ये सुशील मोदी को ले गए। भाजपा कोई भरोसे की पार्टी नहीं है, इसलिए भाजपा पर कोई भरोसा नहीं कर सकता है, हम भी नहीं कर सकते हैं।
तो आपने सुना कि जिस तरह से भाजपा पे कोई भरोसा नहीं कर सकता, जिस तरह से भाजपा चिराग पासवान को नचा रही है, वो नाच रहे हैं और वो झूठा आश्वासन दे रहे हैं कि भाई आपको मंत्रिमंडल में शामिल किया जाएगा। अब आगे देखते हैं क्या होता है, मंत्रिमंडल में शामिल होते हैं कि नहीं होते हैं। अगर भाजपा चाहती तो जिस तरह से रामविलास पासवान को जो आ, मंत्री बनाए, सीट था उनका, उनके जगह पे रीना पासवान जी को बना सकते थे, लेकिन उन्होंने बनाने का काम नहीं किया। उनके जगह पे जो जो सुशील कुमार मोदी हैं उनको बनाया। तो आगे देखते हैं क्या जो चिराग पासवान हैं उनको मंत्रिमंडल में शामिल किया जाता है कि नहीं। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।